आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि MS Excel में फॉर्मूले के थ्रू फॉन्ट का केस कैसे चेंज करते हैं। मींस जैसे अभी आप यहाँ पे देख रहे हैं, मेरे पास 10 एम्प्लॉयज के नेम है जो कुछ कैपिटल वर्ड्स में लिखे हैं, कुछ सारे स्मॉल में लिखे हैं और कुछ इस तरीके से लिखे हैं कि उनका फर्स्ट लेटर कैपिटल लिखा हुआ है। इस तरह का डाटा जब हम शेयर करते हैं तो उससे आपका इंप्रेशन ठीक नहीं जाता, हम उसको कैसे सही कर सकते हैं आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा। सपोज जो कैपिटल है इसको हमें स्मॉल में कन्वर्ट करना है, या फिर स्मॉल को हमें सारे को कैपिटल में कन्वर्ट करना है, या फिर जो कैपिटल और स्मॉल हैं इनको Proper Case में, मतलब जिनका फर्स्ट लेटर कैपिटल हो उसमें कैसे कन्वर्ट करना है। तो आइए समझते हैं कि हम इसको कैसे करते हैं। सबसे पहले मैं आपको बताता हूं कि हम सभी लेटर को कैपिटल में कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं। सभी लेटर कैपिटल में कन्वर्ट करने के लिए आपको formula यूज करना है is equal to upper, U P P E R upper. उसके बाद जो टेक्स्ट है वो आपको सेलेक्ट कर लेना है। जैसे मेरे केस में बी थ्री है, मैं इसको सिलेक्ट कर रहा हूँ, ब्रैकेट बंद और एंटर प्रेस करूंगा तो आप देखेंगे कि ये कैपिटल में हो गया, क्योंकि यहाँ पे जो हमने फॉन्ट सेलेक्ट किया है वो पहले से ही कैपिटल था। मैं इसको ड्रैग करके आपको दिखाता हूँ, आप देखेंगे यहाँ पे सभी कैपिटल हो गए हैं। तो ये तरीका है जिससे हम इनको कैपिटल में कन्वर्ट कर सकते हैं। अब सपोज हमें इनको कैपिटल में ना कन्वर्ट करके सभी को स्मॉल में रखना है, तो हम इसको कैसे कर सकते हैं, आइए मैं अब आपको समझाता हूँ। इसके लिए आपको formula यूज करना है इज इक्वल टू लोअर और उसके बाद टेक्स्ट सेलेक्ट कर लेना है, देन ब्रैकेट बंद और एंटर प्रेस करेंगे। अब आप देखेंगे कि जो यहाँ पे कैपिटल में लिखे हुए थे वो सब यहाँ पे हमें स्मॉल में दिखाई दे रहे हैं। अब आप जहां तक इसको इम्प्लीमेंट करना चाहते हैं वहां तक ड्रैग कर सकते हैं, जैसे मैं यहाँ कर रहा हूँ। तो इस तरीके से आप सभी को स्मॉल में कन्वर्ट कर सकते हैं। अब मैं आपको बताता हूँ कि इनको हम फर्स्ट लेटर कैपिटल में कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं। जैसे कि हम नाम लिखा करते हैं, उसके लिए आपको फंक्शन यूज करना है इज इक्वल टू प्रॉपर, उसके बाद आपको टेक्स्ट सेलेक्ट करना है और ब्रैकेट बंद एंटर प्रेस करेंगे तो आप देखेंगे कि ये Proper Case में कन्वर्ट हो चुका है। और इसको ड्रैग करके जहां तक आप अप्लाई करना चाहते हैं वहां तक अप्लाई कर सकते हैं। सो इस तरीके से आप MS Excel में proper function को यूज कर सकते हैं। अब एक बार मैं आपको जो भी अभी तक हमने फंक्शन यूज किए हैं वो सभी एक साथ दिखा देता हूँ, सो दैट आप वन बाय वन इनको कंपेयर कर पाए। जैसे यहाँ पे जो 10 नेम थे उसमें कुछ कैपिटल थे, कुछ स्मॉल थे, कुछ Proper Case में थे। उनको हमने सबसे पहले कैपिटल में कन्वर्ट किया, देन स्मॉल में कन्वर्ट किया और उसके बाद Proper Case में कन्वर्ट किया। अगर आज की वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब भी करें। साथ ही बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल ऑप्शन को सिलेक्ट करें, सो दैट जब भी मैं अपने इस चैनल पे न्यू वीडियो डालूं तो आपको उसका नोटिफिकेशन मिल सके। और मैं मिलता हूं आपको किसी और इंटरेस्टिंग वीडियो में।